अरे वाह, आज तो दुल्हन आई हुई है यहाँ पर। वही चेहरे की चमक, मगर जरा बुझा बुझा सा लग रहा है ये हसीन चेहरा। क्यों,
आप क्यों करते हैं ऐसी बातें? मुझे अच्छा नहीं लगता।
क्या करूं, आदत से मजबूर हूं। खूबसूरती की तारीफ किए बिना मैं रह नहीं सकता।
अच्छा, अगर खूबसूरती के इतने ही दिल दादा हैं तो फिर जिया जी को क्यों छोड़ा था आपने?
जी,
दौलत के लिए mohabbat को छोड़ दिया। जिया जी भी तो खूबसूरत हैं, तो फिर उनका दिल क्यों तोड़ा आपने? उनकी खूबसूरती की और mohabbat की कदर क्यों नहीं की?
ये सब तुमसे किसने बोला?
मैंने खुद सुना है जब आप दोनों बात कर रहे थे।
हर इंसान की कोई मजबूरी होती है।
पैसे के लिए प्यार को छोड़ देना मजबूरी नहीं, बेवफाई होती है, खुदगर्जी होती है, बुजदिली होती है। सच्चा प्यार बहुत मुश्किल से मिलता है, पर अफसोस आपको मिला भी और आपने अपने ही हाथों से उसे खो भी दिया।
पीना, क्या बात है बेटा, मुंह क्यों लटका हुआ है तेरा?
कुछ नहीं, बस सोच रही हूँ कि शादी करके गैरों को अपनाना और अपनों को छोड़ के जाना क्या जरूरी होता है?
बेटा ये तो दुनिया की रीत है ना, शहजादियां भी कब अपने महलों में सदा रही हैं, उन्हें भी घर छोड़कर जाना पड़ता है।
तू बता, तू खुश तो है ना?
जी जी अम्मी, मैं बहुत खुश हूँ। अच्छा आप ये क्या कर रही हैं? आप हटे, मैं बनाती हूँ।
तू जा और सुकून से बैठ, मैं बना।
नहीं, मैं बना रही हूँ, आप हटे।
अरे आज मेरी बहू किचन में कैसे?
वो मैं बीना से मिलने आई थी।
कैसी हो Maryam?
मैं ठीक हूँ।
अच्छा तुम दोनों बातें करो, मैं जरा राणा साहब को बताकर आती हूँ कि धनिया पुदीना घर में खत्म हो गया।
जी अम्मी।
खाना पका रही हूँ।
हाँ, वो अम्मी खाना बना रही थी तो मैंने उन्हें मना कर दिया, अब मैं खाना बना रही हूँ।
मैं हेल्प कर दूँ?
नहीं नहीं, मैं कर लूंगी। अच्छा तुमसे एक बात पूछूं?
हाँ पूछो।
तुमने क्यों किया मेरे भाई के साथ ऐसा? क्यों की है उससे शादी? तुम तो रिजवान।
देखो, मेरा रिजवान से कोई ताल्लुक नहीं था।
तुमने मुझे खुद बताया था Maryam.
मैंने झूठ कहा था।
उस वक्त तुमने झूठ बोला था या तुम आज जो कर रही हो वो झूठ है?
तुम्हें जो समझना तुम समझ सकती हो।
कब तक झूठ बोलती रहोगी Maryam? तुम्हारा ये झूठ मेरे भाई की जिंदगी तबाह कर देगा।
कितने मजे का खाना बनाया है मेरी बेटी ने।
बड़े दिनों के बाद बिना बेटी के हाथ का खाना खाए।
अरे Amir, तूने क्यों हाथ रोक लिया? और लेना। और बहू, तुम तो चिड़िया के बच्चे की तरह खुराक ले रही हो, और लो ना।
अम्मी बाद में खा लेंगे ना जब भूख लगेगी, जबरदस्ती ना करें।
Maryam बेटा, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? बहुत कम खाती हो तुम।
नहीं नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
Amir सच बता, तूने बहू के साथ लड़ाई तो नहीं की? देख कितना जरा सा मुंह निकल आया उस बेचारी का।
ऐसा कुछ नहीं हुआ अम्मी। क्या हो गया आपको? बार बार ऐसे सवालात क्यों करती हैं? मसला क्या है आपका?
फिर नाराज कर दिया उसे तुमने?
अरे मैंने ऐसा क्या कह दिया जो इतना आग बगोला हो गया वो?
क्या देख रहे हो?
देख रही हूँ कि मेरे भाई की जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश पूरी हो गई, मगर खुशी उसके चेहरे पे नजर नहीं आ रही। फीकी मुस्कुराहट से अपनी आंखों का दर्द छुपाने की कोशिश कर रहा है मेरा भाई।
क्या कह रही हैं आप?
तुम अपना दर्द छुपाने के लिए मुस्कुरा रहे हो Amir, मगर हंसने मुस्कुराने से आंखों की नमी और भी वाज़ेह नजर आती है।
नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। वो तो मैं आपके बारे में सोच रहा था कि आपके साथ ठीक नहीं हुआ।
मुझे छोड़ो Amir, तुमने तो खुद के साथ भी अच्छा नहीं किया।
क्या मतलब?
मैंने तुम्हारी और भाभी की बातें सुन ली।
वो तो तबीयत।
कब तक झूठ बोलते रहोगे Amir, कब तक? अब ये सोचो कि उसने तुमसे शादी की क्यों है? क्या वजह हो सकती है कि वो ना चाहते हुए भी तुम्हारी दुल्हन बनके इस घर में आई है? वजह ढूंढो Amir, वरना एक दिन खुद कहीं खो जाओगे।
क्या बताऊं, mohabbat को पाकर भी नहीं पा सका अब तक। मुझसा बेनसीब भी कोई क्या होगा, कैसे सुनाऊं अपनी फरियाद।
कहते हैं कि औरत मर्द के दिल में उसके पेट के जरिए घर करती है। ये तुम कैसी चालें चल रही हो? तुम मेरे बेटे को और मेरे शौहर को अपने काबू में करना चाहती हो।
तुम्हारी अम्मी की कॉल आ रही थी, कह रही थी कि तुम्हें काफी देर से ट्राई कर रही है।
अरे वाह वाह वाह, माशाअल्लाह, बीफ का कीमा, ओह मटर पुलाव, अरे चटनी भी है, अचार भी है, रायता भी है और सलाद भी है। वाह वाह वाह। और इधर क्या है जरा देखें, इधर पराठा भी है। बड़े दिनों का खाए हुए भाई। आइए आइए, बड़ा जबरदस्त मेन्यू है भाई आज का, बहुत अच्छा खाना है, मजा आ जाएगा खाने।
ये मेन्यू ये किसने बनाया है?
जी सकीना ने।
सकीना ने? लेकिन ये खाने तो हमारे मेन्यू में नहीं होते। इनफैक्ट हमारे यहाँ तो डेली ऐसे खाने नहीं बनते।
वो मैंने कहा था सकीना से ये बनाने के लिए।
ओ, तो अब ये डिसाइड करेंगी कि हमारे घर खाना क्या बनेगा और क्या नहीं। वाह
जी वो सकीना ने मुझसे पूछा तो मैंने ये सब बनाने को कह दिया। मैं आइंदा ख्याल रखूंगी।
अरे नहीं नहीं, बहुत अच्छी बात है, बड़ा अच्छा मेन्यू है भाई, बहुत दिन हो गए ऐसा खाना खाए हुए, वरना हम तो ग्रिल्ड चिकन और वेजिटेबल्स और पता नहीं क्या इंग्लिश फूड खाते रहते हैं।
आगा, ब्लड प्रेशर है आपको और शौक पराठों के हैं। वाह,
मॉम मैं अपने लिए कुछ ऑर्डर कर रहा हूँ, आपके लिए करूँ?
जाहिर सी बात है, मेरे लिए सैलेड और ग्रिल फिश।
जी सैलेड और ग्रिल्ड फिश। जी आपके लिए मंगवा लूँ कुछ? नहीं बस ये दो चीज़ें कर दें और एक बर्गर कर दिएगा, लेकिन जल्दी कर दिएगा, वो भूख लग रही है बहुत तेज़। ओके।
बात सुनो लड़की, आइंदा इस बात का ख्याल रखना, हमारे घर में इस किस्म के खाने नहीं खाए जाते। मैं किसी ऐरे गैरे के लिए अपने घर के रूल्स चेंज नहीं कर सकती। Keep in your mind.
अरे तुम बैठो, दिल छोटा मत करो, बैठो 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 बैठो। अरे हम दोनों खाते हैं, छोड़ो इन्हें, ये बेचारे अच्छा खाना इनके नसीब में नहीं है।
सुनो लड़की, ये जो तुम हरकतें कर रही हो ना, मैं तुम्हारे इरादे अच्छी तरह भांप चुकी हूँ।
जी।
कहते हैं कि औरत मर्द के दिल में उसके पेट के जरिए घर करती है। ये तुम कैसी चालें चल रही हो? तुम मेरे बेटे को और मेरे शौहर को अपने काबू में करना चाहती हो?
जी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है।
मेरे किचन पे कब्जा करके तुम इस घर पे कब्जा जमाना चाहती हो ताकि इस घर का कंट्रोल तुम्हारे हाथ में रहे।
आप गलत समझ रही हैं, मैंने कभी ऐसा सोचा भी नहीं है। आप न जाने क्या समझ रही हैं।
मैं जो समझ रही हूँ बहुत अच्छी तरह समझ रही हूँ। तुम ज्यादा ओवर स्मार्ट बनने की कोशिश मत करो, वरना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। अंडरस्टैंड?
मैंने तो बीना से बहुत कहा था कि एक रात रुक जाए, मगर वो मानी ही नहीं, चली गई।
अच्छा है ना अम्मी, आप ही अपने कदम ससुराल में जमा लेंगी।
अरे वाह भाई वाह, आज तो हमारी बहू कमरे से बाहर निकल आई।
तुम्हारी अम्मी की कॉल आ रही थी, कह रही थी कि तुम्हें काफ़ी देर से ट्राई कर रही है मगर तुम उठा नहीं रही हो। मैं आया था कमरे में, तुम वॉशरूम में थी।
अच्छा, मैं कर लूंगी उनको कॉल।
मैं देखता हूँ।
चाय लाऊं तुम्हारे लिए?
नहीं, मैं कॉफी पीती हूँ।
अच्छा, वो नहीं है हमारे घर में, पहले बताती तो मैं Amir से मंगवा लेती।
It's okay.
लो भाई, तुम्हारी अम्मी खुद ही आ गई।
अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप?
वालेकुम अस्सलाम।
बैठे ना। आज तो बगैर बताए आ गई।
हाँ बस मैं काम से निकली थी तो सोचा Maryam से मिलती चलूं।
हाँ हाँ, क्यों नहीं। Amir जा जाके कोल्ड ड्रिंक तो ले आ और एक कॉफ़ी की बोतल भी ले आना, Maryam कॉफ़ी पीती है।
जी मैं भी आता हूँ।
असल में मुझे Maryam से जरूरी बात करनी थी अकेले में।
हाँ हाँ ज़रूर। आप इससे ये भी पूछिएगा कि इसकी तबीयत इतनी ख़राब क्यों रहती है।
अच्छा, Maryam की तबीयत खराब है?
हाँ, ये कमरे में घुसी रहती है और यही कहती है कि मेरे सर में दर्द है। हम लोगों से घुलती मिलती ही नहीं, हमारे साथ टाइम नहीं गुजारती। और तो और Amir भी ऐसे ही घूमता रहता है अकेला घर में।
आप माँ हैं इसकी, इससे पूछे तो सही कि इसकी तबीयत इतनी खराब क्यों है।
जी Maryam, ये सब बकवास क्या है? तुम मेरा फोन क्यों नहीं रिसीव कर रही हो? और क्या कह रही है ये औरत? इस तरह का बिहेव क्यों कर रही हो तुम?
तो और क्या करूं? हंसूं, खेलूं, खुशियां मनाऊं? ये फ्रॉड है मॉम, धोखा है जो हम कर रहे हैं इन लोगों के साथ।
ओहो, कोई धोखा वोखा नहीं है। तुम्हारी इन हरकतों की वजह से अगर किसी को पता चल गया और शक हो गया तो?
शक? प्लीज मॉम, बच्चों वाली बात तो बिल्कुल मत करें।
पता चलता है तो चलने दो, आखिर इन्हीं लोगों की औलाद है।
कौन करेगा मेरा यकीन? ना मेरे पास पेपर्स हैं ना कोई सबूत। घर से धक्के मार के निकाल देंगे मुझे ये लोग।
यही तो गलत सोच है तुम्हारी Maryam. वो चालाक औरत अपने जाल में खुद फंस गई। वो तुम्हें क्या घर से निकालेगी? उसकी बेटी हमारे घर आई हुई, हम निकाल देंगे उसे।
ओह गॉड मॉम, कैसा दिमाग है आपका। उस बेचारी का क्या कसूर है?
Maryam don't worry, बस तुम घबराओ नहीं। अगर जैसे ही इन लोगों को कुछ पता चलता है जस्ट कॉल मी, समझी?
प्लीज मॉम, आपने जो करना था कर लिया, मुझसे दूर रहे। जो करना होगा मैं खुद कर लूंगी।
ठीक है, तो फिर पड़ी रहो सारी जिंदगी इसी घर में, और मैं आइंदा तुम्हें कॉल भी नहीं करूंगी। सुन लिया तुमने?
I will be very thankful to you for that.
पता चलेगा तुम्हें।